हेलो गाइस तो आज हम बना रहे हैं मूली की भुज्जी, यानी मूली के पत्तों की और मूली की भुज्जी बना रहे हैं। हम अक्सर सर्दियों में मूली घर पे ले आते हैं और पत्तों को अक्सर फेंक देते हैं बेकार समझकर। तो आज के बाद आप पत्तों को बेकार समझकर कभी नहीं फेंकेंगे। मूली के पत्ते से बहुत ही टेस्टी भुज्जी बनके तैयार होगी। तो ये देखिए, मैंने मूली को अच्छे से वॉश कर लिया है, मूली के पत्तों को काट के साफ़, बिल्कुल अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसे अच्छे से वॉश भी कर लिया है। अब मैंने ये गुनगुना पानी लिया है, यानी कि थोड़ा गर्म पानी है। इसमें कुछ अगर कीड़े वगैरह होंगे तो अगर हम गर्म पानी में डबो देते हैं तो उसे मर जाते हैं। तो मैंने इसे पाँच मिनट के लिए डिप डिप करके रखा पानी के अंदर और अब सभी पत्तों को मैं इस तरह से निकाल लेती हूँ। और ये करीब 500 ग्राम मूली है। मूली को देखिए मैंने काट लिया है और पत्तों को मैं अब इसे काट लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने बारीक बारीक पत्तों को भी काट लिया है। अब मैंने एक कढ़ाई ली है और इसके अंदर करीब दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डाला है। तेल गर्म होने पे मैंने जीरा, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, दो से तीन हरी मिर्च और मैंने दो प्याज ली है मीडियम साइज़ के। और मैं एक इंच अदरक का टुकड़ा ले रही हूँ, मैं काटना भूल गई थी तो अभी मैं इसके अंदर साथ में ही डाल, काट के साथ के साथ डाल देती हूँ। तो ये देखिए मैं अभी आपको मैं एक बार अदरक का टुकड़ा काट लेती हूँ। तो करीब मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और इसे देखिए इस तरह से काट लिया है। ये देखिए करीब एक इंच अदरक का टुकड़ा मैंने सब्जी के अंदर ऐड कर दिया है। और इसे हमें गोल्डन ब्राउन बिल्कुल नहीं करना, हल्का सा पिंक कलर हो जाए तब तक ही पकाना है। तो ये देख सकते हैं, अब जो मैंने मूली को काटा है, यानी मूली के पत्तों को हम बाद में डालेंगे, पहले हम जो सफ़ेद पार्ट है मूली का उसे डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और करीब हमें थर्टी फाइव परसेंट इसे कुक करना है, यानी कि हमें इसे करीब तीस से पैंतीस परसेंट इसे पका लेना है ऑयल के अंदर इसी तरह से हिलाते हुए। ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाए हमें तब तक पकाना है। तो अब इसके अंदर मैं डाल देती हूँ करीब एक टमाटर। आप टमाटर एक की जगह दो भी ले सकते हैं, अगर आप टमाटर ना डालना चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और एक मिनट के लिए इस तरह से हिलाते हुए इसे पका लिया है। और एक मिनट के बाद में हम मूली के पत्तों को इसके अंदर ऐड कर देते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने पानी में धो के पत्ते काटे हैं तो इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डलेगा। बस इसे इस तरह से हिलाते हुए हम करीब दो से तीन मिनट के लिए पहले पका लेते हैं इस तरह से। और अब कुछ मसाले ऐड कर देते हैं इसके अंदर। तो मैंने स्वाद के अनुसार नमक लिया है, वैसे एक चम्मच डाला है। और मैं एक चौथाई चम्मच ले रही हूँ हल्दी।
तो एक चौथाई चम्मच लिया है। हल्दी डालना ज़रूरी नहीं है, लेकिन हमारे हल्दी के बगैर सब्ज़ी नहीं बनाते, इसलिए मैंने हल्दी
तो करीब एक चम्मच धनिया पाउडर और करीब डेढ़ चम्मच ली है मैंने लाल मिर्ची पाउडर। अगर आप कम तीखा खाते हो तो एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ले सकते हो। और दो चुटकी ली है मैंने हींग। हींग डालना इसमें ज़रूरी है। और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और हमें इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो हम इसे इस तरह से हिलाते हुए पका लेते हैं। बिल्कुल इस तरह से हिलाते हुए करीब हमें छः से सात मिनट के लिए पकाना है। और बाकी टोटल जितना समय लगेगा मैं आपको बता दूँगी। तो ये देख सकते हैं, हमें इसे आधा ढक के पकाना है। अगर हम इसे पूरा ढकेंगे तो जो हरा, जो पत्तों का कलर है वो हरा नहीं रहेगा, यानी ग्रीन कलर नहीं रहेगा और इसका कलर चेंज हो जाएगा। इसीलिए हमें इसे आधा ढक के पकाना है और करीब एक मिनट में से ही इस तरह से हिलाते रहना है, क्योंकि हमने इसके अंदर पानी नहीं डाला है। तो इस तरह से हर एक मिनट के बाद में हम इसे हिलाएँगे। तो ये देखिए, मैंने मैंने हर एक मिनट में इसे हिलाया है। तो आप देख सकते हैं, ये करीब एट्टी परसेंट पक चुकी है और अभी इसमें करीब दो से तीन मिनट और लगेंगी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हो सके उतना शेयर कीजिए दोस्त और रिश्तेदारों में, और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर ज़रूर करना। हम इस तरह से इसे हिलाते हुए पका लेते हैं, क्योंकि इसमें जो है अभी जो पत्तों में है पानी काफ़ी है, ऐसे पानी दिख नहीं रहा लेकिन काफ़ी है इसमें पानी। तो हमें इसे बिल्कुल अच्छे से पानी सूखने तक अच्छे से पकाना है। तो आप देख सकते हैं, ये देखिए सब्ज़ी बिल्कुल पक के तैयार हो चुकी है। जो मूली है अच्छे से पक चुकी हैं, ये मैंने अभी चेक किया है। तो हमें इसे इस तरह से हिलाते हुए एक से दो मिनट के लिए और पका लेते हैं। और करीब मैंने में पकाते हुए सात से आठ मिनट हो चुकी हैं। तो आप देख सकते हैं, ये देखिए अच्छे से पक चुकी है सब्ज़ी, ये देखिए बिल्कुल अच्छे से गल चुकी है। तो हमें ये देखिए इस तरह से हिलाते हिलाते हमने इसे पका लिया है। और अब कर देती हूँ मैं गैस का फ्लेम ऑफ और परोस लेते हैं गर्मा गर्म। हम इसे खा सकते हैं चपाती के साथ, बाजरे की रोटी के साथ, और दाल के, दाल और चावल के दाल और चावल खाइए, मूली की सब्ज़ी खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये देखिए बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है।